दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOV News में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार Today Breaking News के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, कठुआ मामले में छह आरोपी दोषी करार, एक को बरी किया गया है। जी हाँ दोस्तों, जम्मू कश्मीर में कठुआ में पिछले साल जनवरी में आठ साल की बच्ची के साथ बलात्कार और उसकी हत्या के मामले में फैसला आया है। मामले में सात आरोपियों में से छह आरोपियों को दोषी पाया गया है। कोर्ट ने मास्टरमाइंड माझी राम को दोषी करार दिया है। इससे पहले उसके अलावा दीपक खजूरिया, प्रवेश, तिलक राज, सुरेंद्र और आनंद दत्ता को दोषी करार दिया गया है। विशाल नाम के एक आरोपी को छोड़ दिया गया है। आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर सहित पूरे देश को हिला देने वाला यह जघन्य कांड जम्मू कश्मीर के कठुआ में हुआ था, जहां आठ साल की बच्ची को पिछले साल जनवरी में अगवा कर लिया गया था। आरोप यह है कि बच्ची के साथ दुष्कर्म भी किया गया और उसे चार दिन तक बेहोश रखा गया और बाद में उसकी हत्या कर दी गई है। मामला को रोजाना आधार पर सुनवाई पड़ोसी राज्य पंजाब के पठानकोट जिले और सत्र अदालत में पिछले साल जून में उसे सप्ताह में शुरू किया गया। उच्चतम न्यायालय ने मामले को जम्मू कश्मीर से बाहर भेजने का आदेश दिया था, जिसके बाद जम्मू से पठानकोट की अदालत में मामले को भेजा गया था। शीर्ष अदालत का आदेश तब तक आया जब कठुआ में वकीलों ने अपराध शाखा के अधिकारियों को इस सनसनीखेज मामले में आरोप पत्र दाखिल करने को रोका था। अपराध शाखा से इस मामले में ग्राम प्रधान सांझी राम और उसके बेटे विशाल, किशोर भतीजे और उसके दोस्त आनंद दत्ता को गिरफ्तार किया गया था। इस मामले में दो विशेष पुलिस अधिकारियों दीपक खजूरिया और सुरेंद्र वर्मा को भी गिरफ्तार किया गया था। साझी राम के कथित तौर पर चार लाख रुपए लेने और महत्वपूर्ण सबूतों को नष्ट करने के मामले में हेड कांस्टेबल तिलक राज तथा उसके एसआई आनंद राज को भी गिरफ्तार किया गया था। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, हिंसा मामले पर ममता सरकार का केंद्र को जवाब, स्थिति नियंत्रण में है, टीएमसी ने लगाया सत्ता हथियाने का आरोप। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल में हिंसा की खबरों को लेकर के केंद्र में सख्त रवैये के बीच पश्चिम बंगाल की ममता सरकार ने गृह मंत्रालय को एक पत्र लिखा है। राज्य के lok sabha चुनाव के बाद झड़प की छिटपुट घटनाएं हुई है, लेकिन स्थिति नियंत्रण में है। दरअसल तृणमूल congress और भाजपा के कार्यकर्ताओं के बीच हिंसा में शनिवार को चार लोग मारे जाने के बाद केंद्र में आज दिन में एक परामर्श जारी किया गया था, जिस पर राज्य सरकार ने यह जवाब दिया है। और वहीं दूसरी ओर तृणमूल congress ने भी गृह मंत्री amit shah को अलग पत्र लिखकर के कहा है कि पश्चिम बंगाल को केंद्रीय गृह मंत्रालय का परामर्श राजनीतिक में प्रेरित कर रहा है।
भाजपा सरकार हथियाने के लिए गहरी साजिश कर रही है। राज्य के मुख्य सचिव मलय कुमार डे ने गृह मंत्रालय को पत्र लिखकर के कहा है कि हिंसा के सभी मामलों के बिना किसी देरी के कड़ी और उचित कार्रवाई की जाए। उन्होंने एक पत्र में कहा है कि कुछ असामाजिक तत्वों के चुनाव के बाद झड़प की छिटपुट घटनाओं को अंजाम दिया गया। कानून प्रवर्तक अधिकारी ऐसे सभी मामलों के बिना किसी देरी के कड़ी और उचित कार्रवाई करें। पत्र में कहा गया है कि उत्तर 24 परगना जिले में नाजुट पुलिस थाना क्षेत्र के तहत हुई इस ताजा घटना में भी मामला दर्ज किया गया है। वह भी स्थिति में जब क्षेत्र में शांति बनाए रखने के लिए पुलिस बल सड़कों पर और आसपास के क्षेत्र में व्यस्त हैं। पत्र में कहा गया है कि स्थिति नियंत्रण में है और किसी भी परिस्थिति में इसे सरकार के कानून का शासन बनाए रखने में कानून लागू करने वाले तंत्र की नाकामी नहीं समझा जाना चाहिए। इसमें पहले ही दिन के केंद्र में राज्य सरकार को परामर्श जारी करके कहा था कि पश्चिम बंगाल को दिए गए परामर्श में गृह मंत्रालय ने उसे कानून व्यवस्था और शांति बनाए रखने को कहा था। परामर्श में कहा गया है कि पिछले कुछ सप्ताहों में राज्य में बगैर उकसाए हो रही हिंसा राज्य के कानून व्यवस्था बनाए रखने और जनता के विश्वास कायम करने में राज्य के कानून प्रवर्तक तंत्र की नाकामी प्रतीत होती है। तृणमूल congress के महासचिव पार्थ चटर्जी ने केंद्र द्वारा राज्य सरकार के परामर्श भेजे जाने को राज्य सरकार के खिलाफ षड्यंत्र बताया है। उन्होंने संवाददाताओं से कहा है कि पश्चिम बंगाल देश का सर्वाधिक शांतिप्रिय राज्य है और यहाँ राजनीतिक खून खराबों की घटना नहीं हुई है। उत्तर प्रदेश को इस तरह का परामर्श क्यों नहीं भेजा जा रहा है, जबकि वहां हिंसा की घटनाएं होने की सूचना मिल रही है। दोस्तों, वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे। दोस्तों, मोदी सरकार उठा सकती है कड़ा कदम, तय हो सकता है पैसा निकालने की सीमा। जी हां दोस्तों, काले धन पर लगाम लगाने और डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए मोदी सरकार इस बजट में कड़ा कदम उठा सकती है। अगर मिल रही जानकारी को सही माना जाए तो सरकार वित्तीय वर्ष में 10 लाख रुपए से ज्यादा कैश निकालने वाले उन लोगों पर टैक्स लगा सकती है। अगर ऐसा होता है तो बड़े लेन देन लोग डिजिटल रूप से ही करेंगे, जिससे सिस्टम को नकदी का प्रचलन कम हो जाएगा और काले धन पर रोक लगाने में मदद भी मिलेगी। आपको बता दें कि सरकार एक तय सीमा से ज्यादा बैंक से पैसा निकालने के लिए आधार नंबर से उसे प्रमाणित करने का तरीका ला रहा है। अगर ऐसा होता है तो एक तो लोग भारी मात्रा में नकदी नहीं निकालेंगे और अगर निकालेंगे भी तो उसको ट्रैक कर पाना आसान हो जाएगा। ऐसी निकासी में आधार नंबर से होती है तो यह उस व्यक्ति को आयकर रिटर्न में मैच कराना आसान हो जाएगा। ऐसा होने से आयकर की चोरी रुकेगी, वहीं ज्यादा से ज्यादा लोग डिजिटल पेमेंट का रुख करेंगे। हालांकि सरकार ने अभी तक ऐसा करने के प्रस्ताव में मंजूरी नहीं दी है, लेकिन ऐसा करने में विभिन्न तरीकों पर विचार किया जा रहा है। हालांकि अभी तक शुरुआती दौर में ही है और इस पर अंतिम फैसला अभी आना बाकी है। हालांकि अभी भी पचास हजार रुपए से ज्यादा के कैश और निकासी पर पैन नंबर देना अनिवार्य हो गया है। वहीं इससे पहले डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए आरबीआई ने पिछले सप्ताह ही निफ्ट और आरटीजीएस पर शुल्क हटा दिया है। इसके अलावा क्रेडिट कार्ड और एटीएम कार्ड पर शुल्क भी समीक्षा के रूप में एक कमेटी का भी गठन किया गया है। इसमें भी गैर नगद लेन देन को बढ़ावा मिलेगा। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, पाकिस्तान की आधी कमाई कर्ज की किस्त देने में ही होती है खत्म, imran khan ने दिया बड़ा बयान। जी हाँ दोस्तों, खस्ताहाल आर्थिक स्थिति से जूझ रहे पाकिस्तान के प्रधानमंत्री imran khan ने देश के नाम अपने संबोधन में पाकिस्तानियों को 30 जून तक अपनी बेनामी संपत्ति घोषित करने को कहा है। imran khan ने चेतावनी दी है कि लोग 30 जून तक अपनी बेनामी संपत्ति घोषित नहीं करते हैं तो उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। imran khan ने पाकिस्तान के नाम अपने संदेश में कहा है कि उनकी सरकार के पास सभी की बेनामी संपत्ति के बारे में पुख्ता जानकारी है। imran khan ने कहा है कि पिछले 10 साल के दौरान पाकिस्तान के ऊपर लगभग 6000 अरब रुपए से बढ़कर के 30,000 अरब रुपए तक पहुंच गया है वहां का कर्ज। imran khan ने कहा है कि टैक्स के रूप में उनका देश जो 4000 रुपए इकट्ठा करता है तो उससे आधे यानी कि लगभग 2000 अरब रुपए कर्ज की किस्त देने में ही चला जाता है और 2000 अरब रुपए ही बचता है, उससे देश नहीं चलाया जा सकता है। imran khan पाकिस्तानियों से कहा है कि वे ईमानदारी से टैक्स चुकाए। केटर के राजनीतिक बने imran khan ने कहा है कि आगामी बजट को लेकर के एक मीटिंग की अध्यक्षता की है और पाकिस्तान के नाम उनके संबोधन से पहले ही ऐसी आशंका जताई गई थी कि संबोधन में बेनामी संपत्ति के कानून को लेकर के सरकार की चेतावनी को फिर से बता सकते हैं। वित्तीय वर्ष 2019 और 20 के लिए पाकिस्तान की मौजूदा पीटीआई सरकार पहला बजट पेश करेगी। सरकार अपना पहला बजट 11 जून को पेश करेगी। यह बजट imran khan के राजस्व और वित्तीय मामलों के वित्तीय सलाहकार मंत्री डॉक्टर हाफिज शेख पेश करेंगे। पिछले महीने ही पाकिस्तान की सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक संघ यानी आईएमएफ के साथ 6 बिलियन डॉलर के ब्लैकआउट पैकेज के लिए करार किया है। हाफिज शेख ने बताया है कि आईएमएफ के कार्यक्रम के तहत पाकिस्तान 3 साल की अवधि के लिए 3 बिलियन डॉलर की सहायता प्राप्त करेगा। इस मदद के अलावा आईएमएफ की ओर से पाकिस्तान 2 से 3 बिलियन डॉलर की रकम दूसरे वित्तीय संस्थाओं जैसे कि एशियाई विकास बैंक और विश्व बैंक से प्राप्त करेगा। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, राहुल और प्रियंका से मिले अमरिंदर से नाराज सिद्धू, क्या होगा अगला कदम? जी हां दोस्तों, पंजाब सरकार में मंत्री और congress नेता नवजोत सिंह सिद्धू और मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह के बीच स्थिति आजकल बेहद ही तकलीफ हो चुके हैं। दोनों नेताओं के बीच तकलीफ अब सार्वजनिक तौर पर जाहिर हो चुकी है। इस बीच सिद्धू ने congress अध्यक्ष rahul gandhi और उनकी बहन प्रियंका गांधी से मुलाकात की है। इस मुलाकात के दौरान congress के वरिष्ठ नेता अहमद पटेल भी मौजूद थे। राहुल से सिद्धू की इस मुलाकात के बाद कई तरह के कवायद लगाए जा रहे हैं। आपको बता दें कि पंजाब कैबिनेट में हुई फेरबदल में नवजोत सिंह सिद्धू का विभाग बदलने जाने के बाद से यह साफ नहीं हो पाया है कि वह अपने नए मंत्रालय संभालेंगे या कि नहीं। क्रिकेटर से नेता बने सिद्धू और उनकी पत्नी नवजोत कौर फिलहाल मीडिया से दूर रही है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह के तकरार के बीच हुए बातचीत को पंजाब कैबिनेट फेरबदल में सिद्धू के स्थानीय शासन, पर्यटन और सांस्कृतिक विभाग वापस ले लिया गया है।
और ऊर्जा और नवीनीकरण उन्हें सौंप दिया गया है। इसके अलावा सरकार के महत्वपूर्ण कार्यक्रमों में क्रियान्वयन तेजी लाने के लिए अमरिंदर ने आठ सलाहकार समूहों का भी गठन किया है, लेकिन इसमें सिद्धू को शामिल नहीं किया गया है। इस सलाहकार समूहों को राज्य सरकार के कार्यक्रमों में प्रदर्शन की समीक्षा करने और उसे सुधारने के लिए सुचारू करने के अधिकार दिए गए हैं। एक अधिकारी के बयान में कहा गया है कि ये समूह कार्यक्रमों के पहुंच से सुधार और उनकी नागरिकता के हिस्सेदारों के बीच बदलाव के भी सुझाव देंगे। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, अमेरिका से खरीदे गए हथियार को इस्तेमाल नहीं करना जानती है सऊदी अरब। जी हां दोस्तों, पेंटागन के एक पूर्व अधिकारी ने स्वीकार किया है कि सऊदी सेना अमेरिकी हथियारों का इस्तेमाल नहीं करना जानती है। पेंटागन के पूर्व वरिष्ठ अधिकारी माइकल मार्लो ने स्वीकार किया है कि और उन्होंने कहा है कि सऊदी अरब ने अमेरिका के तरह तरह के हथियार खरीद ली है और अपने गोदामों में भर ली है, लेकिन उन्हें हथियारों का इस्तेमाल करना नहीं आता है। पास टुडे डॉट कॉम के अनुसार मार्लो का कहना है कि अमेरिका से खरीदे गए बमों का इस्तेमाल सऊदी अरब ने यमन के आम नागरिकों के खिलाफ किया गया था और आम नागरिकों की हत्या उसमें की गई थी। आपको बता दें कि सऊदी अरब यूएई ने मार्च 2015 में यमन के खिलाफ युद्ध छेड़ा था। अमेरिका और इसराइल इस युद्ध में सऊदी अरब और यूएई का भरपूर समर्थन कर रहे थे। हालांकि अमेरिका के भरपूर समर्थन के बावजूद आक्रमणकारी देश अपना कोई भी लक्ष्य हासिल नहीं कर सके हैं।